Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक्सरसाइज 10.4 का क्वेश्चन नंबर 14 स्टार्ट करेंगे। 13 क्वेश्चन हम देख चुके हैं। अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो आप जरूर देख लें। हम एक ही क्वेश्चन बोर्ड पे करवा रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए <clears throat> कंपेयर करना है अपने को area under the curve y is equal to sine x। एक कर्व क्या दी हुई है अपने को, y is equal to sine x और y is equal to sine two x above x axis and between x is equal to zero and x is equal to pi by three. हमें क्या करना है, ये दो कर्व दी हुई है अपने को, एक तो ये कर्व है और एक ये कर्व है। इनका एरिया हमने क्या करना है, कंपेयर करना है। मान लेते हैं हम एक का एक जो कर्व है उसका एरिया ए वन है, एक का ए टू है। उन दोनों को कंपेयर करेंगे हम तो क्या कर देंगे, उनका रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा, उससे कंपेयर हो जाएगा। देखिए भाई, तो अपनी कर्व क्या दी हुई है, y is equal to sine x, y is equal to sine x है। ठीक है, अब इसका एरिया निकाले हम, एरिया, इसका एरिया निकाले और इसको क्या नाम ले ले, मान लो मैंने ए वन नाम दे दिया। तो कहां से कहां करना है अपने को, जीरो से पाई बाई थ्री। ठीक है, zero to pi by three sine x d x. Clear है भाई। अब जीरो से पाई बाई थ्री में देखेंगे तो साइन जो है क्या रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा, साइन एक्स डी एक्स। अब इसको इंटीग्रेट कर दें तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस कोस एक्स। क्लियर है, माइनस कोस एक्स होगा। इस माइनस को मैं बाहर लिख देता हूं, ठीक है, क्योंकि कांस्टेंट पे लिमिट का प्रभाव तो पड़ना नहीं है, माइनस मैंने बाहर लिख दिया। क्लियर है भाई, ये माइनस इसी का है, माइनस कोस एक्स। ठीक है, अब देखें क्या लिमिट अप्लाई कर दें तो ये क्या हो जाएगा, cos pi by three minus cos zero. Clear भाई, तो यहां से क्या आ जाएगा, ये minus cos pi by three का मतलब सिक्सटी, सिक्सटी पे वन बाई टू होता है, और कोस जीरो पे वैल्यू कितनी देता है, वन। तो यहां से कितना आ गया अपना, ये माइनस वन बाई टू यहां से आएगा, माइनस ये है प्लस का वन बाई टू हो जाएगा। ठीक है, इसका एरिया कितना आ गया, प्लस का वन बाई टू। अब हम ये निकाल लेते हैं इसको, देखो मान ले ये दूसरी कर्व क्या है अपने पास, y is equal to sine two x है। ठीक है, अब इसका एरिया की बात करें, एरिया तो इसको मान लो मैं ए टू से मान लूं तो क्या करेंगे हम, जीरो से पाई बाई थ्री बात करेंगे, sine two x d x. देखो इसकी बात करें तो ये भी पॉजिटिव रहेगा, कैसे, जीरो से पाई बाई थ्री है, जीरो से ये एक्स जो है वो पाई बाई थ्री की बात हो रही है। यहाँ एंगल क्या है अपना टू एक्स है, अगर इसको टू एक्स बढ़ा लें तो ये जीरो टू से मल्टीप्लाई कर लें इसको तो ये टू एक्स और ये कितना two pi by three. Two pi by three की बात करें तो टू पाई बाई थ्री का मतलब two into one eighty by three, तीन छिंग अट्ठा, ये सिक्सटी हो गया, वन ट्वेंटी हो गया भाई। ये कितना एंगल हो गया, वन ट्वेंटी। और हमें पता है जीरो से वन ट्वेंटी पे साइन की अगर हम बात कर लें, साइन की, साइन क्या होता है, वो तो एक सौ अस्सी डिग्री तक पॉजिटिव ही रहता है, तो इसमें भी ये पॉजिटिव रहेगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब आगे देखो, इसको इंटीग्रेट कर दें बस सिंपली, तो क्या हो जाएगा, minus cos two x by two by two. तो ये मैं बाहर लिख लेता हूं इसको, माइनस वन बाई टू को माइनस का है और इस लिमिट जीरो से पाई बाई थ्री। अब करें इस पे apply, minus one by two, यहाँ क्या हो जाएगा, cos of two pi by three minus cos of zero. Clear है भाई? अब इसको सोल्व करना है तो one by two cos of pi minus pi by three लिख लें इस टू पाई बाई थ्री को, ऐसा लिख सकते हैं, minus cos zero, cos zero की वैल्यू कितनी होती है वन। इसको अगर हम बात करें तो ये क्या आ जाएगा अपना, कोस पाई है तो कोस का कोस ही रहेगा, नो चेंज। और ये किसकी बात हो रही है अपनी, सेकंड क्वाड्रेंट की, और सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है कोस नेगेटिव, तो माइनस का कोस पाई बाई थ्री आएगा, ये माइनस वन, इसकी वैल्यू रख देंगे अब माइनस वन बाई टू, ये क्या है वैल्यू सिक्सटी है ना, पाई बाई थ्री का मतलब, तो one by two minus one, तो ये कितना आ गया minus one by two into, ये माइनस का माइनस वन और minus one by two, minus का थ्री बाई टू आ जाएगा, माइनस माइनस कितना हो गया प्लस, तो थ्री बाई फोर आ गया, कितना आ गया थ्री बाई फोर, तो ए टू आ गया अपना three by four, A one कितना आ गया, ए वन ये आ गया। अब हमने तो इसको कंपेयर करना है, क्या करना है कंपेयर, ठीक है। तो कंपेयर करेंगे तो इनका रेशियो आप फाइंड आउट कर दें, A one upon A two, ठीक है, इनका रेशियो फाइंड आउट करें तो ये वन बाई टू के अपॉन में थ्री बाई फोर, तो यहाँ वन बाई टू ये पलट के आएगा तो फोर बाई थ्री हो जाएगा, दो से टू पे कट जाएगा, ये कितना आ गया टू रेशियो थ्री। तो इनका जो कंपैरिजन है एरिया का वो ये आ जाएगा, ठीक है भाई। ये था इसका फर्स्ट पार्ट, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब इसका सेकंड पार्ट देखेंगे भाई, कंपेयर करना है अपने को एरियाज को अंडर the curve. एक कर्व अपने को ये दी हुई है y is equal to cos square x और एक है y is equal to sine square x, clear है। Between x is equal to zero से x is equal to pi में हमें इन दोनों को कंपेयर करना है। तो वैसे ही कर्व ले लेंगे, y is equal to क्या अपना cos square x है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, मान लो एक एरिया को हम मान लेते हैं a1 से, area a1 find out करें तो जीरो से कहां तक करेंगे, पाई तक, cos square x, cos square x dx। देखिए अगर हम बात करें जीरो से पाई में तो x zero से पाई है और यहाँ पे क्या है फंक्शन स्क्वायर में है, अगर नेगेटिव भी होगा तो भी क्या हो जाना है अपना पॉजिटिव हो जाना है, क्लियर है। तो जीरो से pi cos square x dx होगा। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो कैसे करेंगे, पहले इसको लिखेंगे हम क्या मल्टीपल फॉर्म में, देखो one plus cos two x by two लिखेंगे इसको, क्लियर है भाई, डी एक्स लीनियर टाइप में इसको लिखेंगे, उसके बाद में इसको सोल्व करेंगे। अब देखें यहाँ पे वन बाई टू को ले ले बाहर और इसका Integration कर दें, वन का क्या हो जाएगा वन बाई टू तो आ गया बाहर, वन का हो जाएगा x plus cos two x का हो जाएगा sine two x by two, x का कोएफिशिएंट टू, ठीक है भाई। ये वन बाई टू तो मैंने बाहर लिख दिया है, क्लियर है ना, ये जो वन बाई टू दिख रहा है वो बाहर, जीरो से पाई। अब इसमें लिमिट रख देंगे तो वन बाई टू यहाँ क्या हो जाएगा पाई प्लस ये one by two sine two pi minus zero रखेंगे तो ये भी जीरो और ये भी जीरो, साइन जीरो पे जीरो होता है। अब यहाँ पे देखें वन बाई टू यहाँ से क्या आया पाई, प्लस ये साइन एन पाई पे क्या होता है जीरो, इसकी तो कहानी है नहीं, ये खत्म। तो यहाँ से पाई प्लस जीरो पाई आया, यानी ये क्या आ गया अपना पाई बाई टू, कितना आ गया pi by two, A one आ गया पाई बाई टू। क्लियर। अब हम ए टू निकाल लेते हैं भाई, एरिया मान लो इसका नाम रख ले हम ए टू, इस कर्व का कर्व क्या है अपनी ये y is equal to sine square x, तो यहाँ पे हम यहाँ भी जीरो से पाई इंटीग्रेट कर देंगे sine square x d x. इसको कैसे लिखा लिखेंगे, देखें इसको लिखेंगे जीरो से pi one minus cos two x by two, यही लिखेंगे भाई। क्लियर है। अब इसको सोल्व करेंगे तो वन बाई टू बाहर आ जाएगा और one minus cos two x का Integration करेंगे तो क्या हो जाएगा इसका एक्स और इसका हो जाएगा sine two x by two. Clear है। और जीरो से पाई कर दें भाई, तो वन बाई टू पाई रखेंगे, यहाँ पाई हो गया, यहाँ sine two pi by two और माइनस जीरो रखेंगे तो ये भी जीरो और ये भी जीरो। यहां से कितना आया वन बाई टू, ये pi minus zero, pi by two ये आया, कितना आया पाई बाई टू। क्लियर है। ए वन भी pi by two, A two भी पाई बाई टू, तो आप क्या बोलेंगे, therefore therefore both the curves, both the curves, both the curves, both the curves having the same area, having the same area. क्या है दोनों कर्व्स का एरिया सेम है। ये था आपका सेकंड पार्ट, क्वेश्चन नंबर 14 कंप्लीट होता है, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे भैया। अब देखिए स्केच करना है अपने को the region lying in the first quadrant, जो रीजन लाई करेगा किसमें, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, and bounded by y is equal to nine x square. क्या इक्वेशन अपनी y is equal to nine x square, ठीक है। ये इसमें और x greater than equal to zero होगा, y is equal to one और y is equal to four में जो एरिया बाउंड होगा इस रीजन में उसको स्केच करना है अपने को। और फिर क्या करना है, also find the area of the region using integration, फिर उसका एरिया भी हमने फाइंड आउट करना है Integration का यूज करके। अब यहां पे देखें तो देखो ये इक्वेशन जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है, पैराबोला को रिप्रेजेंट कर रही है। अब बात आती है कि पैराबोला कौन सा है, तो हमने बताया आपको कि x square is equal to four a y या x square is equal to minus four a y, जो स्टैंडर्ड पैराबोला हमने आपको बताए हैं चार, उनमें से ये x square is equal to four a y और x square is equal to minus four a y वाली इक्वेशन है। अब माइनस तो इसमें है ही नहीं, तो ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, वो इक्वेशन क्या होती है, या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड। अब इसमें तो पॉजिटिव है तो ये रिप्रेजेंट करेगा किसको, represent an upward parabola, upward पैराबोला, ठीक है भाई, ये अपवर्ड पैराबोला को रिप्रेजेंट करेगी। अब यहां पे बात करें इसके वर्टेक्स की, तो इसका वर्टेक्स जो है, देखो अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर इस प्रकार से लिखा है, इसमें कुछ भी प्लस या माइनस नहीं हो, क्लियरली है इस प्रकार लिखा हो ये, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, इसका वर्टेक्स क्या हो जाएगा, जीरो जीरो। हाँ, किसी के माइंड में ये भी बात आ सकती है कि हमने एक फॉर्मूला बताया था स्टूडेंट्स को कि आप फॉर्मूले से वर्टेक्स फाइंड आउट कर सकते हैं, अगर आप वो फॉर्मूला भी लगाएंगे तब भी वर्टेक्स जीरो जीरो आने वाले हैं, ठीक है। देखिए ये बेसिक फॉर्म है बिल्कुल, तो इनमें तो वर्टेक्स जीरो जीरो ही आ जाना है, कुछ ज्यादा सोचने की जरूरत है नहीं। बाकी अगर उससे भी अगर आप देखें तो हमने इक्वेशन क्या बताई है आपको, y, ये देखो y is equal to quadratic in x form में है ना, y is equal to quadratic in x form, a x square plus b x plus c, यही तो बताया हमने आपको। और यहाँ पे ये ऑलरेडी इसी फॉर्म में लिखी हुई है ये इक्वेशन, और इसमें हमने बताया था ए ग्रेटर देन जीरो हो तो अपवर्ड पैराबोला, अपवर्ड, और अगर ए लेस देन जीरो हो तो डाउनवर्ड पैराबोला। ग्रेटर देन जीरो से मतलब था पॉजिटिव, तो यहाँ पॉजिटिव है नाइन, तो अपवर्ड पैराबोला हो गया, ठीक है। अब बात करें इसके वर्टेक्स की, तो वर्टेक्स जो है वो formula minus b by two a four a c minus four a c minus b square upon four a. अगर आप ये लगाएंगे यहां पे देखिए तो ए का काम कौन कर रहा है, नाइन कर रहा है। ए का काम इधर करके दिखा देता हूं मैं, ए का काम नाइन कर रहा है। आप इस इक्वेशन को इस इक्वेशन से कंपेयर करें, बी और सी क्या है, इधर जीरो है, बी भी नहीं है और सी भी नहीं है, इसमें नहीं है ना। अब आप इसमें रखेंगे तो बी को रखेंगे जीरो, तो ये तो जीरो हो गई कहानी। आगे रखें फोर ए सी, ए कितना नाइन, सी कितना जीरो, माइनस बी स्क्वायर भी जीरो, तो ये सारा कहाना ये जो है वो क्या बन गया, इसकी कहानी क्या बन गई सारी, ये भी जीरो हो गया और ये भी जीरो, तो वर्टेक्स इधर से भी जीरो जीरो ही आए। आप ये भी अपना सकते हैं, ठीक है भाई। आप ये ना सोचेंगे ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, ये फॉर्मूला रामबाण है, बस आपने याद रखना है। अगर आपको वर्टेक्स फाइंड आउट करने हैं तो ये फॉर्मूला आपने जरूर ध्यान में रखना है, ये इक्वेशन ध्यान में रखनी है कि इस प्रकार की इक्वेशन आए तो ऐसे कंपेयर करके ए बी सी निकाल के और इस इक्वेशन में रख देना है। क्लियर है? जब ये स्टैंडर्ड है तो ये सब चीजें करने की जरूरत नहीं है। इसका वर्टेक्स क्या हो जाएगा, जीरो जीरो। अब हमने पैराबोला बनाना है जिसका वर्टेक्स क्या होगा, जीरो जीरो, और अपवर्ड पैराबोला होगा। ये वर्टेक्स ये हो गया ओरिजिन, यही तो होता है जीरो जीरो, वर्टेक्स हो जाएगा और ये अपवर्ड पैराबोला इसका, ठीक है, अपवर्ड पैराबोला। ये सिमेट्रिक दिखना चाहिए भाई, जितना इधर है उतना इधर होना चाहिए। क्लियर है? ऐसा नहीं है एक साइड ज्यादा एक साइड कम, और ये रफली ही स्केच करना होता है आपने। अब यहां पे बात करें तो इसने क्या बोला, ये वाई एक्सिस अपना क्या है, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस। इसने बोला है, एक तो ये हो गया भाई parabola, x greater than equal to zero. अब x greater than equal to zero, देखो x zero कहां होता है, वाई एक्सिस पे। ग्रेटर देन जीरो मतलब इधर तो नेगेटिव होता है ना, x ग्रेटर देन जीरो का मतलब इधर हो गया, यानी कि ये इधर इधर होने वाला है, ठीक है। अब आगे बात करें तो y is equal to one और y is equal to four. अब y is equal to one की बात हो रही है, मान लो y one यहां है कहीं, ये वन हो गया, ये क्या है y is equal to one, और y is equal to four, four मान लो यहां कहीं हो गया y is equal to four, clear. अब y is equal to one, y is equal to four, ये पैराबोला की ये लाइन ये, ठीक है, और x ग्रेटर देन जीरो तो इधर आ गया, और लाइंग इन फर्स्ट क्वाड्रेंट, साथ में क्या बोला है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में कहां लाई, कौन सा बाउंड होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट तो यही है, तो ये रीजन जो है ये हुआ बाउंड। क्लियर है भाई। अब हमने इसका जो बाउंडेड एरिया है वो फाइंड आउट कर देना है। देखो तो therefore bounded bounded area is equal to क्या करेंगे हम, अब यहां बात देखें तो देखो स्ट्रिप की अगर हम बात कर लें तो स्ट्रिप अब कहां बन जानी है, स्ट्रिप अब ऐसे बना लेंगे, देखो ये ये स्ट्रिप बन गई, यहां ये क्या है dy और ये क्या है अपना x है। अब इसकी बात करें तो ये क्या है, एक रेक्टेंगल की तरह यूज में करेंगे। हमने आपको बताया है कि ये स्ट्रिप इतनी पतली है कि आप ये ना सोचें कि ये कर्व घूम रही है तो यहाँ कुछ बचेगा, ये इतनी पतली है कि नेग्लिजिबल, कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है। बहुत सारे स्ट्रिप है इसके अंदर। तो इसका अगर एरिया की बात करें, ये तो मैंने आपको दिखाने के लिए इतनी बनाई है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा x इंटू डी वाई। भाई रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, एक्स इंटू डी, ये लेंथ इंटू विड्थ, ठीक है। अब हमें कहां से कहां इंटीग्रेट कर दें, हमें तो इस पूरे का एरिया जो शेडेड है उसका एरिया चाहिए, तो y वन से लेके फोर तक, वन से लेके फोर तक हम कर देंगे इंटीग्रेट, तो इस ये जो शेडेड किया है उसका एरिया आ जाएगा अपने पास। क्लियर है भाई। अब आगे देखो x की वैल्यू रख दें बस, वन से फोर x की वैल्यू रखें, x क्या है अपने पास, यहां से फाइंड आउट करना पड़ेगा। देखो यहां से फाइंड आउट कर लें हम तो क्या आ जाएगा, x square is equal to y by nine. हमें तो x चाहिए तो x इज इक्वल टू क्या आएगा, plus minus under root of y आ जाएगा और यहाँ थ्री आ जाएगा। अब बात कर रहे हैं हम इस फर्स्ट क्वाड्रेंट की, फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर x की बात करेंगे तो क्या आएगा, पॉजिटिव में आएगा, किस में आएगा, पॉजिटिव में। तो x इज इक्वल टू क्या लेंगे, रूट वाई बाई थ्री लेंगे भाई, क्या लेंगे, रूट वाई बाई थ्री। देखो ये भी आपने करके दिखा देना है, ये आप इसको थोड़ा और इधर कर लेंगे, इसको आप लाइन खींच के इसको करके दिखा देंगे कि x आप प्लस माइनस आया लेकिन आपने प्लस चूज किया, क्यों किया, आप लिख सकते हैं ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, किसकी बात हो रही है, फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो यहां लिख दूं भाई x की वैल्यू देनी है हमने तो, तो root y by three, y by three, three को बाहर लिख दूं, कांस्टेंट है ये तो, डी वाई, वाई के रिस्पेक्ट में होगा integration. क्लियर। अब कर दो इसको तो वन बाई थ्री, वाई की पावर कितनी है वन बाई टू, तो यहां कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, और टू बाई थ्री और इसके अपॉन में आएगा थ्री बाई टू, तो पलट के टू बाई थ्री आ जाएगा, टू बाई थ्री यहाँ इसके मल्टीप्लाई में कर देता हूँ और लिमिट इस पे लगा देते हैं वन से फोर, कांस्टेंट पे तो प्रभाव पड़ना नहीं, तो यहाँ टू बाई नाइन है और यहाँ पे लगाएं लिमिट तो फोर की power three by two minus one की पावर थ्री बाई टू, ये क्या आ जाएगा आपका टू बाई नाइन, फोर की पावर थ्री बाई टू का मतलब फोर इंटू फोर रूट फोर, ठीक है, थ्री बाई टू हो गया ना। माइनस वन की power three by two one आएगा तो ये टू बाई नाइन, ये कितना आया दो और चार दूनी आठ, आठ में से एक जाएगा तो कितना आएगा सात, ये कितना हो गया फोर्टीन बाई नाइन। अब बात हो रही है एरिया की, तो स्क्वायर यूनिट जरूर लिखिए भाई। देखिए इससे पिछले क्वेश्चन में फोर्टीन क्वेश्चन में जब हमने ए वन और ए टू निकाल दिए थे तो जो ए वन आ गया था आपका उसके आगे भी आप स्क्वायर यूनिट लिखें, ए टू जो आ गया था उसको भी आप स्क्वायर यूनिट लिखें, ठीक है। आप यूनिट लिखना ना भूलें भाई, कहीं भी वहां हम लिखना भूल गए, आप मिस्टेक मतलब कोई भी नंबर कटने की गुंजाइश ना छोड़ें, आप वहां जरूर लिखें उसकी यूनिट। जैसे हमने यहाँ पे लिखी स्क्वायर यूनिट, ये एरिया इसका आ गया है भाई। ये था आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आप नोट कर लेंगे, इसको आप हटा सकते हैं अगर लिखें एग्जाम में तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लिखें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसमें तो ये बेसिक था पैराबोला, तो इसमें लिखने की आवश्यकता भी नहीं थी। ये हमने समझाने के लिए बताया था कि आप वर्टेक्स उस फॉर्मूले से भी फाइंड आउट कर सकते थे। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आप नोट कर लें। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे भाई, find the area bounded by the curve. हमें एरिया फाइंड आउट करना है जो बाउंड होगा किस कर्व से, y is equal to y is equal to four minus x square से, एंड द लाइंस, और लाइंस क्या क्या है, y is equal to zero और y is equal to three. इन सबसे जो एरिया बाउंड होगा वो हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें तो ये जो इक्वेशन लिखी है ये आपको पहचान में आनी चाहिए कि ये क्या है। ये एक पैराबोला की इक्वेशन है, ये बात क्लियरली दिख रही है हमें। देखो हमने आपको बताया y is equal to quadratic in x, a x square plus b x plus c, y is equal to quadratic in x, x में क्वाड्रेटिक होगी। अगर a बड़ा है जीरो से तो क्या होगा भाई अपना, यानी a बड़ा है जीरो से यानी पॉजिटिव, पॉजिटिव होगा तो अपवर्ड पैराबोला। कैसा होगा, अपवर्ड पैराबोला। और अगर a less than zero होगा तो डाउनवर्ड पैराबोला, हमने आपको बताया है, ठीक है। अब बात करें इसके वर्टेक्स फाइंड आउट करने की, तो वर्टेक्स का फॉर्मूला क्या होता है, minus b by two a four a c minus b square upon four a, यही बताया भाई फोर ए, यही बताया हमने आपको। अब इस इक्वेशन को इस इक्वेशन के रूप में लिख लें, पहले थोड़ा आगे पीछे कर लें। y is equal to, देखो एक्स स्क्वायर उसमें आगे है ना, तो minus x square plus four ऐसे लिख सकते हैं। अब क्लियरली दिख रहा है यहाँ a का काम माइनस वन कर रहा है, a का काम कौन कर रहा है, माइनस वन, तो माइनस वन कर रहा है यानी कि a zero से छोटा है, जीरो से छोटा मतलब नेगेटिव है, तो पैराबोला कैसा बनेगा, डाउनवर्ड। कैसा बनेगा, डाउनवर्ड। तो आप लिखेंगे यहाँ ये रिप्रेजेंट करता है डाउनवर्ड पैराबोला को, डाउनवर्ड पैराबोला को, ठीक है, पैराबोला को। तो इसमें ए बी सी लिख लेते हैं हम इसको, इससे कंपेयर करें। अब ए कितना है माइनस वन, क्योंकि हमने वर्टेक्स फाइंड आउट करना है। बी कितना है, एक्स का तो कुछ है ही नहीं तो जीरो, और सी कितना है कांस्टेंट फोर। तो वर्टेक्स की अगर बात कर ली जाए तो वर्टेक्स क्या, क्या आ जाएगा भाई, देखो इस, देखिए ये आप साइड में जरूर लिख दें भाई ये फॉर्मूला, ठीक है, पूरा, कि ऐसा हो तो ये ये होता है और ये फॉर्मूला वर्टेक्स निकालने का होता है। अब हम वर्टेक्स माइनस बी वहां से देख कर लिख रहे हैं हम, फॉर्मूला अपने को पता है, बी बी रखना है तो माइनस ऑफ बी, बी यानी कि जीरो, तो जीरो ही आ गया तो ये तो जीरो ही हो गया, minus b by two a comma four a c, a कितना माइनस वन, सी कितना four, four a c minus b square, zero का square by four a, a यानी कि माइनस वन। अब यहां से बात करें तो ये जीरो और माइनस, ये जीरो की तो कोई कहानी ही नहीं पीछे, माइनस माइनस हो गया, प्लस फोर से फोर कट गया, आया कितना फोर, जीरो और फोर आ गया, क्या आया वर्टेक्स। अब हमने पैराबोला बनाना है, कैसा पैराबोला होगा डाउनवर्ड, जिसका वर्टेक्स क्या होगा जीरो और फोर। तो देखें भाई कैसे बन जाएगा ये डाउनवर्ड पैराबोला, यहां बना दूं मैं, यहां पे अगर हम बात कर लें तो देखो जीरो और फोर बोला है ना हमने, तो वाई एक्सिस पे रहेगा ये जीरो और फोर, तो यहां क्लियर है, और डाउनवर्ड पैराबोला बनाना है तो ये हो जाएगा डाउनवर्ड पैराबोला, ये ऐसे क्लियर है, डाउनवर्ड पैराबोला हो गया, जीरो से फोर हो गया। अब आगे और बात कर लें क्या किस किस में बाउंड करना था, y is equal to zero. अब y is equal to zero का मतलब क्या है, x axis पे y क्या होता है जीरो होता है, तो ये हो गया y is equal to zero की लाइन, क्लियर है। अब आगे देखो y is equal to three, three बोला है, अपना y यहां क्या है पॉइंट है, फोर है यहां, तो यहां क्या है फोर है, तो थ्री इससे थोड़ा नीचे ले लें। देखिए हमने रफली स्केच करना है तो ये हमने ले लिया three, y is equal to three, clear है भाई। अब देखो y is equal to zero, हमने यहाँ पे बात करें तो एरिया बाउंड करना है कर्व के बीच में, ये कर्व हो गई, y is equal to three ये हो गया, y is equal to zero ये हो गया। अब इसमें पीछे जो क्वेश्चन अभी किया है हमने, वैसी तो कोई कंडीशन है नहीं कि भाई फर्स्ट क्वाड्रेंट में होना चाहिए और x greater than equal to zero भी होना चाहिए, ऐसा तो इसमें नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, y three और y zero और ये कर्व, कर्व ये वाली, तो इसमें तो एरिया इस साइड भी बाउंड होगा और ये भी बाउंड होगा, क्लियर है भाई। ये एरिया क्या हो जाएगा इसमें बाउंड हो जाएगा। अब ये हमने फाइंड आउट करना है तो आप बाउंडेड एरिया फाइंड आउट करेंगे, therefore bounded area is equal to क्या हो जाएगा, ये वर्टेक्स है भाई आपका, ठीक है। बाउंडेड एरिया की अगर हम बात कर लें तो क्या हो जाएगा, देखो हम क्या करें, यहां पे अगर आप स्ट्रिप की बात सोचें तो कैसे, देखो इधर ही स्ट्रिप बना ले, ये ये हमने ये स्ट्रिप बना ली, ये स्ट्रिप बना ली, ये क्या यूज में हो रहा है dy, और ये क्या है x, x into D Y हो जाएगा भाई, x इंटू डी वाई। अच्छा ये जो x इंटू डी वाई किया, ये केवल यहां से और ये आप घूम के आ जाओ यहां, यानी आप ये मान सकते हैं ये, ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपको नजर आ रहा है वही एरिया लिखा है मैंने, ठीक है।
अब जितना इधर है उतना इधर होगा, क्योंकि जो पैराबोला होता है वो क्या होता है, सिमेट्रिक होता है, जितना इधर उतना इधर। तो हम क्यों ना इसी को ट्वाइस कर दें, क्या कर दें, ट्वाइस। और कहां से कहां इंटीग्रेट कर दें, जीरो से थ्री पे, जीरो से थ्री पे। क्लियर है भाई, जीरो से थ्री पे इंटीग्रेट कर दिया। आप ये सोचे कि हम इसका एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं और जो इसका निकाल देंगे उसका क्या कर देंगे, दुगना कर देंगे। क्लियर। अब रख दें वैल्यू ट्वाइस ऑफ जीरो से थ्री, एक्स क्या है अपना, एक्स की वैल्यू यहां से निकालनी पड़ेगी, तो यहां से आप निकालें तो x square is equal to four minus y हो जाएगा, और x की वैल्यू निकालनी है तो under root of plus minus sign के साथ फोर माइनस वाई आएगी, तो किसकी लेंगे हम, प्लस की, फोर माइनस वाई। प्लस की क्यों, क्योंकि इस क्वाड्रेंट के बारे में मान लो हम सोच रहे हैं तो प्लस की लेंगे, ठीक है। अब ये नहीं सोचना कि इसकी ले रहे हैं तो माइनस में ले लेंगे, ऐसा नहीं। देखिए अगर इसकी माइनस में भी लेंगे तो एरिया नेगेटिव में तो होता नहीं है, तो हमने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपने माइनस में लिया है तो एक माइनस उसको पॉजिटिव करने के लिए लेते हैं, ठीक है। तो आप अभी हम किसकी कर रहे हैं, इसकी कर रहे हैं, जितना एरिया ये होगा उतना ये होगा, सीधी सी बात है। ऐसा नहीं है कि इधर एरिया होगा माइनस में इधर होगा तो तो जीरो हो जाएगा, ये तो क्लियरली दिख रहा है, जीरो थोड़ी होगा, उसका दुगना हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने ये ले लेनी है under root of four minus y, तो अंडर रूट को मैं वन बाई टू लिख दूं, ठीक है, अंडर रूट की जगह डी वाई। अब इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे और देखें यहाँ पे अगर हम करें इसको इंटीग्रेट तो ट्वाइस ऑफ ये क्या हो जाएगा, इसका integration फोर का फोर वाई आ जाएगा माइनस वाई का, सॉरी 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 भाई सॉरी, पावर नहीं देखी हमने, होल पावर वन बाई टू है, तो पहले पावर को देखें तो क्या आएगा, फोर माइनस वाई की पावर वन बाई टू है ना, तो थ्री बाई टू कितना आएगा, थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू नीचे भी आएगा, पलट के टू बाई थ्री आ जाएगा। इसको मैं बाहर लिख देता हूँ टू बाई थ्री, क्योंकि कांस्टेंट पे लिमिट का प्रभाव तो पड़ना नहीं, इसका हो गया। अब यहाँ पे इसको देखें तो y का कोएफिशिएंट क्या है, माइनस वन, माइनस वन से इसको डिवाइड और करना है, इसको डिवाइड और करना है आपने, तो ये मैं माइनस यहाँ अंदर लिखने की बजाय यहाँ बाहर ही लगा देता हूँ, ठीक है। और इस पे लिमिट अप्लाई कर देंगे हम जीरो से थ्री, यहाँ तक क्लियर है भाई। अब देखो ये क्या हो जाएगा, यहाँ कर देते हैं हम, तो therefore bounded area, bounded area क्या चल रहा है भाई अपना, माइनस का फोर बाई थ्री ये हो गया, और इस पे थ्री अप्लाई करें आप लिमिट तो क्या हो जाएगा, फोर माइनस थ्री की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, और जीरो करेंगे तो माइनस फोर माइनस जीरो की पावर थ्री बाई टू। अब कर दो यहाँ सोल्व तो माइनस फोर बाई थ्री, ये क्या हो गया, वन की पावर थ्री बाई टू कितना होगा, वन ही होगा, माइनस फोर की power three by two, four की पावर थ्री बाई टू का मतलब क्या है भाई, यहाँ पे वन माइनस ये टू की पावर टू लिख सकते हैं ना फोर को, और थ्री बाई टू इसकी चल रही है, टू से टू कट जाएगा तो ये कितना हो जाएगा minus four by three into two की पावर थ्री कितना हो गया एट, और एट माइनस का एट है और वन प्लस का है तो कितना बचेगा, माइनस का सेवन बचेगा, माइनस का सेवन, तो माइनस माइनस हो गया प्लस, और ये कितना हो गया ट्वेंटी एट बाई थ्री। और एरिया की बात हो रही है तो लिखेंगे स्क्वायर यूनिट। ये है भाई आपका क्वेश्चन नंबर 16, आप नोट कर लेंगे स्टूडेंट्स। और अगर आपको क्वेश्चन समझ आ रहे हैं तो प्लीज आप सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारी मेहनत को देख के, और ज्यादा से ज्यादा आप फ्रेंड सर्कल में भी बताएं। अब क्वेश्चन नंबर 17 देखेंगे भाई, इसमें दो पार्ट हैं। Find the area of the region bounded by the parabola y square is equal to sixteen x and the line x is equal to 4। हमें एरिया फाइंड आउट करना है जो बाउंड होगा किससे, एक तो ये दिया हुआ है y square is equal to sixteen x और एक line x is equal to 4। तो ये क्लियरली पता है, दिया भी है यहाँ तो लिखा है पैराबोला है, ये क्या है पैराबोला। ये जरूरी नहीं भी आपको लिख के ही बताए कि ये पैराबोला है, आपने इक्वेशन को पहचान लेना है कि ये किसकी इक्वेशन है। अब पैराबोला आ रहा है, लेकिन यहाँ अब बात ये आती है कि पैराबोला कौन सा है। तो y square is equal to, हमने स्टैंडर्ड फॉर्म आपको बताई है, y square is equal to four a x, y square is equal to minus four x, x square is equal to four a y और x square is equal to minus four a y. तो यहाँ पे ये क्या है अपना, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अपना राइट हैंडेड पैराबोला को रिप्रेजेंट कर रहा है। Represents right handed parabola, right handed parabola, ठीक है भाई, राइट हैंडेड पैराबोला को रिप्रेजेंट कर रहा है ये। तो इसका वर्टेक्स की अगर बात कर लें तो ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में ही है, तो यहाँ एक्स और वाई ये दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो जीरो हो जाएंगे। इसका वर्टेक्स क्या हो जाएगा, इसका तो जीरो जीरो हो जाना है, ठीक है। अगर आप उस रूप में करें जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है, तो इसको पहले x is equal to quadratic in y, यानी कि 16 को इधर लाना पड़ेगा, उसके बाद ए बी सी डिसाइड करके और फिर वर्टेक्स के फॉर्मूले में रखेंगे तब भी यही आएगा। क्लियर है? वैसे उतना लंबा करने की जरूरत है नहीं इसमें। अब यहाँ पे बात करें राइट हैंडेड पैराबोला और वर्टेक्स जीरो जीरो, तो कैसा बन जाएगा भाई, यहाँ अगर बात कर लें तो देखो राइट हैंडेड पैराबोला है और वर्टेक्स है जीरो जीरो, तो ये हो गया ये जीरो जीरो, और line x is equal to four, तो मान लो ये है फोर कहीं, x is equal to four ये है, ठीक है, तो ये लाइन खींच देते हैं हम x is equal to four की। क्लियर है? अब यहां बात करें तो हम अपना बाउंड की बात करें, बस ये दो ही बातें हैं। तो बाउंड क्या हुआ इस कर्व और ये इस लाइन में, तो इसमें तो नीचे भी होगा एरिया बाउंड और ऊपर भी होगा अपना, दोनों ये, ये यहां तक बाउंड होगा, और तो कोई कंडीशन है नहीं इसमें कि फर्स्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट करना है। कंडीशन को पहचानना है कि कौन सा बाउंड करना है, ये जरूर देख लेना है। अब यहाँ ये दोनों बाउंड हो गए, तो अब क्या कर लेंगे हम, मान लो हम इस ये जो ऊपर दिख रहा है उसके एरिया फाइंड आउट अगर हम कर लें, और ये तो हमने काफी क्वेश्चन किए हैं इस प्रकार के, तो उसका क्या कर देंगे हम, दो गुणा कर देंगे, तो ये एरिया भी कवर हो जाएगा, मतलब पूरा एरिया अपना आ जाएगा। क्लियर है? तो आप निकालें, therefore bounded area, therefore bounded बाउंडेड एरिया, यहां थोड़ा सा नीचे लिख लें भाई ताकि करने की जरूरत पड़ेगी इसमें वैल्यू निकालने की। Bounded area is equal to क्या करेंगे, जीरो से फोर पे इंटीग्रेट कर देंगे। और स्ट्रिप की बात करें, मान लो ये स्ट्रिप ऐसे बन गई, कैसे बन गई ये, ये क्या है अपना x पे dx है और ये y है, तो y इंटू डी एक्स लिखेंगे ना, क्लियर है। और ये तो इस इसका हुआ, इसका दुगना कर देंगे तो पूरे का हो गया, क्लियर है। अब हमें यहाँ y की वैल्यू देनी है, तो y की वैल्यू देनी है तो देखो y square is equal to कितना है अपना सिक्सटीन एक्स। हमने y की वैल्यू देनी है तो under root of plus minus sign के साथ सिक्सटीन रूट सिक्सटीन एक्स आएगा, यानी कि प्लस माइनस फोर एक्स आया। लेकिन हमें y की वैल्यू कौन सी लेनी है, y is equal to लेना है हमने क्या, फोर एक्स। क्यों लेना है, क्योंकि हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं इस रीजन की। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर हम बात करें तो y क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। आप ये नहीं बोलेंगे इसमें भी कि इसका लेंगे तब नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा। अगर आप नेगेटिव लेते हैं तो एक नेगेटिव और लगाना पड़ेगा आपको उसको प्लस करने के लिए। बात समझ आई? या तो आप ये बोलें कि एब्सोल्यूट वैल्यू लें, भाई कर्व में अगर नेगेटिव ले रहे हैं तो आप मोड़ लगा लें, या फिर माइनस में ले रहे हैं तो एक माइनस और लगाएं उसको प्लस करने के लिए। हमें पता है एरिया नेगेटिव में नहीं होता है, हम काफी बार बता चुके हैं। देखें तो y is equal to four x इसका ले लिया हमने तो उसका दुगना कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जीरो से फोर, y की वैल्यू क्या लेंगे, फोर एक्स, ठीक है भाई, सॉरी फोर रूट एक्स रहेगी, यहाँ पे x नहीं है, अंडर रूट इस पे भी है इस पे भी है, तो रूट एक्स रहेगी भैया, फोर रूट एक्स, ठीक है। इसका रूट होगा तो सिक्सटीन, ये फोर आ गया, इसका रूट एक्स। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हमने वैल्यू रख ली y की dx, अब फोर को तो बाहर ले लें तो ये कितना हो गया, एट बन गया, चार और दो, और जीरो से चार है। अब इसको इंटीग्रेट कर लें रूट एक्स को, तो एक्स की पावर कितनी आएगी, थ्री बाई टू, और पलट के टू बाई थ्री और आएगा, इसको मैं बाहर लिख लेता हूं, इस पे लिमिट अप्लाई कर दें जीरो से फोर, ये कितना आ जाएगा, यहां से देखें तो सिक्सटीन बाई थ्री आ गया, इस पे लिमिट अप्लाई कर दें तो फोर की power three by two minus zero की पावर थ्री बाई टू जीरो रहेगा ये तो। यहां से क्या आ गया भाई अपना सिक्सटीन बाई थ्री, और ये कितना आ जाएगा, फोर की पावर थ्री बाई टू का मतलब क्या है, फोर अंडर रूट फोर है, तो ये चार दूनी आठ, एट यहां से आ जाएगा, कितना आ जाएगा एट, तो ये कितना हो गया ये one twenty eight by three square units, क्या हो गया square units. Area find out करना है। देखिए ये बात ध्यान रखें, ये प्लस माइनस आता है, जब आप इसमें स्क्वायर को रूट इधर लेके आएंगे तो प्लस माइनस आएगा, लेकिन प्लस क्यों लिया, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट इसकी बात कर रहे हैं हम, और दुगना एरिया तो इसको डबल कर देंगे तो ये पूरा कवर हो जाएगा भाई। क्लियर है? ये था आपका फर्स्ट पार्ट, आप नोट जरूर कर लें।
अब इसका सेकंड पार्ट देखिए भाई, find the area of the region bounded by the parabola y is equal to x square and the line y is equal to 4। अब हमने क्या करना है, पैराबोला अपना ये आ गया है, इक्वेशन क्या है y is equal to x square और लाइन है y is equal to 4, जो एरिया बाउंड होगा वो हमने फाइंड आउट करना है। तो ये जो दिख रही है इक्वेशन, ये पैराबोला तो है, लेकिन कौन सा पैराबोला है, यहाँ बात ये आती है। तो ये पैराबोला किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हमने आपको बताया x square is equal to four a y और x square is equal to minus four a y. अब माइनस तो है नहीं, यहाँ प्लस में है, तो ये रिप्रेजेंट करेगा अपवर्ड पैराबोला को, represent an upward parabola, an upward parabola, ठीक है भाई। ये अपवर्ड पैराबोला को रिप्रेजेंट करेगा। और वर्टेक्स की अगर हम बात कर लें, किसकी, वर्टेक्स की, तो वर्टेक्स इसके क्या हो जाएंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म है, जीरो जीरो ही हो जाने हैं वर्टेक्स, ठीक है। तो यहां पे अगर मैं फिगर इसका बना दूं, देखो यहां पे हमने अपवर्ड पैराबोला बनाना है और वर्टेक्स उसके जीरो जीरो, ये हो गया भाई, क्लियर है। जितना इधर करें उतना ही आपने इधर करना है, ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखें, थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं दिखना चाहिए। अब ये अपवर्ड पैराबोला हो गया और line y is equal to 4, ये जीरो है यहाँ, और y is equal to 4 की मान लो ये लाइन होगी y is equal to 4 point यहाँ है, ठीक है। अब इसने आ, ये रीजन बाउंड करना है, बस ये दो ही कंडीशन थी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये कर्व हो गई y is equal to 4, तो इनमें तो ये एरिया बाउंड हुआ, ये सारा हुआ भाई, क्लियर है। अब ये हमने फाइंड आउट करना है, तो देखो bound, therefore bounded area, bounded area is equal to, हम बात करेंगे, देखो कैसे फाइंड आउट करें। अब यहां पे बात करें तो ये जो स्ट्रिप है आप ऐसे बना सकते हैं ना, ये ऐसे, ये बन गई स्ट्रिप, ये क्या है यहाँ पे dy और ये क्या है x। तो यहाँ क्या हो जाएगा भाई, अगर हम इधर इधर की बात कर लें तो इसका area x into D Y, और कहां से कहां इंटीग्रेट कर दे, जीरो से फोर, जीरो से फोर। अब यहां बात आती है इससे इस, इस रीजन का आ जाएगा, तो इसका कैसे निकालेंगे भाई, इसी का क्या कर देंगे, दुगना कर देंगे, क्योंकि सिमेट्रिक है, ये पैराबोला सिमेट्रिक होता है, जितना उधर उतना इधर, तो इसका ट्वाइस कर देंगे, क्लियर है। अब यहाँ पे बात आती है x की वैल्यू दे देंगे, तो यहां से x की वैल्यू आप फाइंड आउट करेंगे तो x is equal to under root of plus minus y आएगा, और किसकी ले लेंगे हम, उधर की बात कर रहे हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये पॉजिटिव होगा तो रूट वाई लेंगे, प्लस का, किसका लेंगे, प्लस का। तो यहाँ पे ट्वाइस ऑफ जीरो से फोर, और ये लिख लेता हूं मैं under root y d y, इसको इंटीग्रेट कर दें तो y की पावर थ्री बाई टू और टू बाई थ्री यहाँ आ जाएगा, और इसकी लिमिट जीरो से फोर। अब यहाँ इसको सोल्व करें तो फोर बाई थ्री, इसको सोल्व करें फोर की power three by two minus zero, ये कितना आ गया फोर बाई थ्री, और फोर की पावर थ्री बाई टू का मतलब एट आ जाएगा भाई, कितना आएगा एट, तो ये कितना आ गया thirty two by three स्क्वायर यूनिट्स, यही हो जाएगा इसका आंसर। ये था भाई आपका क्वेश्चन नंबर 17। देखिए फ्रेंड्स, आप नोट कर लेंगे और अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज़ आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपने नहीं किया है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप हमें सपोर्ट करें, अपने फ्रेंड सर्कल में भी बताएं। Thanks for watching my videos.